Welcome back students to my channel. I am Neha Singh. I hope आपने मेरी लास्ट वीडियो देख ली होगी जो कि पार्ट फर्स्ट थी हमारे चैप्टर theory of supply के बारे में। अब हम पार्ट सेकंड स्टार्ट करेंगे जिसमें हम समझेंगे कि, अ, law of supply क्या होता है और उसके assumptions क्या होते हैं, because लॉ है तो assumptions तो होंगे ही। और इसके साथ साथ हम ये जानेंगे कि जो supply curve में मूवमेंट्स होते हैं तो वो उनको क्या बोलते हैं और वो मूवमेंट्स क्यों होते हैं। तो मेरी वीडियो में लास्ट तक बने रहें और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो हमने अपनी लास्ट वीडियो में समझा था कि supply क्या होता है। Supply वो होता है जो कि एक, अ, सेलर, एक प्रोड्यूसर, एक मैन्युफैक्चरर चाहता है कि वो एक पर्टिकुलर प्राइस में, एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम में इतना क्वांटिटी वो supply करे या फिर उसको बेचे मार्केट में, तो ये होता है supply. और हमने जाना था कि प्रा-, प्राइस और supply में एक पॉजिटिव रिलेशनशिप होता है, मतलब अगर प्राइस बढ़ती है तो supply भी बढ़ती है। तो अब law of supply क्या होता है, जैसे कि law of demand था वैसे ही law of supply हो जाएगा। तो कैसे होगा इसका कि if other things remaining the same. अब अदर थिंग्स क्या है जो कि law of demand में भी थे, जो कि फैक्टर्स हमने जो पढ़े थे लास्ट वीडियो में, वो सारे फैक्टर्स। तो अगर if other, if other things remaining the same, यानी factors affecting supply are remaining the same, are constant, तो अगर प्राइस, अगर जो क्वांटिटी supply है वो बढ़ती है प्राइस राइज होने के साथ साथ, और अगर उसके प्राइस घटती है तो क्वांटिटी supply भी हमारी घट जाएगी। तो फिर मैं रिपीट कर देती हूँ कि law of supply क्या होता है। If other things remaining the same, other things यहाँ पर क्या है, जो फैक्टर्स अफेक्टिंग supply होते हैं वो अगर कांस्टेंट रहते हैं तो प्राइस के राइज होने के साथ में क्वांटिटी जो supply है वो बढ़ती है एंड वाइस वर्सा। अब हम इसको बुक की लैंग्वेज में समझ लेते हैं। It states that other things remaining same, remaining constant, quantity supplied increase in price of the commodity and vice versa. तो वही मैंने जो आपको बताया वही कि if it states that other things remaining constant, other things यहाँ पे क्या हो गया, जो फैक्टर्स अफेक्टिंग मैंने आपको समझाए थे लास्ट वीडियो में, वो quantity supplied increase in price of a commodity, increase, quantity supply जो है वो increase करती है साथ के प्राइस, जो हम जो प्राइस होता है उसके साथ में क्वांटिटी सप्लाइड भी increase होती है एंड वाइस वर्सा। अब इसके, अ, प्राइस और क्वांटिटी क्या है, प्राइस 10 11 12 और क्वांटिटी 10 20 30, अ, 10, 10 ले सकते हो, चाहे 100, 200 एंड 300। और इसके साथ में price, quantity, X axis, Y axis और supply curve हमारी, मैंने आपको, अ, लास्ट वीडियो में भी समझाया था कि supply curve हमारी अपवर्ड्स की तरफ जाती है क्योंकि इसका जो पॉजिटिव रिलेशनशिप होता है प्राइस के संग, उस वजह से ये ना demand curve की तरह डाउनवर्ड स्लोपिंग ना बनते हुए अपवर्ड फेसिंग बनेगी। अब देख लेते हैं हम law of supply के assumptions. Law of supply के assumptions, अब आपको ये लगेगा कि मैम आप law of supply के assumptions बता रहे हो और आपने यहाँ पे फैक्टर्स अफेक्टिंग लिख लिए हैं।
फैक्टर्स अफेक्टिंग इसलिए लिखे हैं बिकॉज मैंने आपको law of supply में भी बताया है कि if other things remaining the same, तो अदर थिंग्स हमारे यहाँ पे फैक्टर्स अफेक्टिंग हो जाएंगे, तो उसी से रिलेटेड हमारा अजम्पशन भी बन जाएगा कि जितने भी ये फैक्टर्स हैं फैक्टर्स अफेक्टिंग, उसके आगे आ जाएगा सिर्फ और सिर्फ कांस्टेंट, सिंपल कांस्टेंट। टेक्नोलॉजी, हमारी factors, cost of factors of production constant होंगी, टेक्नोलॉजी कांस्टेंट होगी, बिजनेस एक्सपेक्टेशंस हमारी कांस्टेंट होगी, और price of the related commodity जो है वो कांस्टेंट होगी, और गवर्नमेंट पॉलिसीज जो है वो कांस्टेंट होगी। तो ये होती हैं इसकी assumptions, और इनको पॉइंट्स को समझने के लिए आपको मेरी लास्ट वीडियो देखनी पड़ेगी, तो आप ज़रूर उसको चेक करें। अगर आप लास्ट वीडियो नहीं देखेंगे तो आपको ये सेकंड पार्ट जो है, जो मैं आपको यहाँ समझा रही हूँ, वो आपको समझ में नहीं आएगा। तो प्लीज़ आप मेरी पहले law of theory of supply की जो है वो इससे पहले वाली जो जस्ट वीडियो है, वीडियो नंबर 25, वो ज़रूर चेक करें, तब आपको इसकी समझ में आएगी और आप इजीली उसको रिलेट कर पाएंगे। तो assumptions का सिंपल मतलब क्या है कि वो जो हमने law of supply पढ़ा वो तभी कारगर होगा या वो तभी अप्लाई होगा जब ये सारी चीज़ें जो है वो कांस्टेंट होगी। इनमें से कोई भी चीज़ अगर चेंज होती है तो जो law of supply है वो हमारी फेल हो जाती है, वो वहाँ पर अप्लाई नहीं करती है। इसीलिए अगर law of supply जो बनाई गई है वो कारगर या अप्लाइड या फिर वो सही तभी मानी जाएगी जब ये वाली सारी चीज़ें हमारी कांस्टेंट है, तभी हमारी वो law of supply हमारी बनाई गई है। अज्यूम करके, assumptions का मतलब अज्यूम किया गया है वो law of supply की थ्योरी प्रिपेयर करने में कि ये वाली सारी चीज़ें जो हैं वो कांस्टेंट हैं। अब हम जल्दी से देख लेते हैं कि मूवमेंट्स कौन से होते हैं supply curve में या फिर क्वांटिटी सप्लाइड में, ठीक है। अब इसमें आ जाएगा सबसे पहले हमारा expansion एंड कॉन्ट्रैक्शन, जो कि हमने demand में भी पढ़ा था। Expansion यानी बढ़ना, contraction यानी कम होना। वहां पर हम जो demand curve थी उसके बारे में बात कर रहे थे, यहाँ पे supply है तो उसके बारे में बात करेंगे। तो expansion और contraction कब होता है? जहां पर expansion तब होता है जब प्राइस बढ़ता है और प्राइस के बढ़ने के साथ में क्वांटिटी जो सप्लाइड है वो भी हमारी बढ़ती है। तो expansion और contraction किस वजह से हो रहा है? प्राइस बढ़ने और घटने की वजह से जो supply में जो फर्क आता है, जो क्वांटिटी सप्लाइड में जो फर्क आता है, increase और डिक्रीज होती है, उस चीज को हम बोलेंगे expansion एंड contraction. तो expansion का मतलब बढ़ना, contraction का मतलब कॉन्ट्रैक्ट होना, कम होना। तो expansion सिंपल है, नाम से ही हमें समझ में आ रहा है कि प्राइस हमारी बढ़ रही है, वन से फाइव हो रही है, तो इस वजह से जो क्वांटिटी सप्लाइड है वो भी हमारी वन से फाइव हो रही है। तो ओरिजिनल जो होगी, पहले तो आप ये बना लेंगे ग्राफ। स्टूडेंट्स, ग्राफ मैं अगेन एंड अगेन बोलूंगी, बहुत ही क्लियर नीट प्रेजेंटेबल बनाना है। economics में मेन हमारा सिर्फ और सिर्फ ग्राफ के हमारे मार्क्स होते हैं। आंसर प्रेजेंट करने का हमारा ट्रिक होती है जो कि हमें और स्टूडेंट से एक डिफरेंट हमें हमें बताती है। तो ग्राफ को बहुत ही अच्छी तरीके से आपको प्रेजेंट करना है। इसके लिए मैंने आपको पहले भी बताया है कि अगर आपका ग्राफ अच्छा होगा ना तो हो सकता है एग्जामिनर एक बार को आपका जो आप, आपने थ्योरी जो लिखी है वो भी ना पढ़, उसको ज़रूरत लगे, क्योंकि उसको समझ में आ जाएगा ग्राफ से ही कि बच्चे को आता है। तो इसलिए ग्राफ बहुत अच्छी तरीके से प्रिपेयर करें, लेबलिंग करें, बहुत अच्छी तरीके से उसको प्रेजेंट करें, तो आपको खुद को अपनी कॉपी देख के बहुत अच्छा लगता है। साइड में ग्राफ बना हो, इस साइड में आप पैराग्राफ में लिख रहे हो, तो वो खुद एक जो आंसर शीट होती है वो आपको बहुत अच्छी लगेगी, बहुत प्रेजेंटेबल लगेगी। तो आपके economics में मार्क्स जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ आपके ग्राफ के मोस्टली और आपकी आपने आंसर किस तरीके से प्रेजेंट किया है उसके होते हैं। तो अब हम चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। Y, X, quantity, price, original और supply curve, जैसे कि हम जानते हैं अपवर्ड फेसिंग रहती है तो वो इस तरीके से बनेगी। तो ओरिजिनल प्राइस और क्वांटिटी हमारी हमने दिखा दी पी और क्यू के नाम से, तो ये हमने इस तरीके से डार्क कर दिया। और फिर जो हमारी चेंज हुई है वन से वो फाइव हुई है, तो प्राइस बढ़ के हमारी हो गई पी वन, तो हमने वो डैश डैश करके बता दिया, और क्यू से हमारी हो गई क्यू वन। तो ये हो गया हमारा expansion. यहाँ पर प्राइस बढ़ रही है और प्राइस बढ़ने की वजह से हमारी जो क्वांटिटी सप्लाइड है वो बढ़ रही है। अब हम आ जाते हैं कॉन्ट्रैक्शन की तरफ। इसका जस्ट वो उल्टा हो जाएगा, जहां पर हमारा जो प्राइस है वो फाइव से वन यानी डिक्रीज हो रहा है, तो उस वजह से जो क्वांटिटी सप्लाइड है वो भी हमारी डिक्रीज हो रही है। तो अगेन ग्राफ सेम हो जाएगा, सारी चीज सेम रहेंगी, बस फर्क क्या आ जाएगा कि जो यहाँ पर P और Q है वो हमारा डिक्रीज होके यहाँ पर नीचे की तरफ P1 और Q1 बन जाएगा। तो expansion हमारा होता है प्राइस बढ़ने की वजह से और कॉन्ट्रैक्शन हमारा होता है प्राइस हमारा घटने की वजह से। अब हमने पिछले वाले में देखा expansion और कॉन्ट्रैक्शन में कि प्राइस बढ़ने और घटने की वजह से जो हमारा क्वांटिटी supply है वो बढ़ और घट रहा था। अब इसमें increase and decrease in supply होगा, जिसमें कि हमारा जो प्राइस है वो कांस्टेंट रहता है, लेकिन हमारे जो अदर फैक्टर्स जो हमने पढ़े थे फैक्टर्स अफेक्टिंग, उनके चेंजेस होने की वजह से हमारे जो supply है वो चेंज होती है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं increase in supply. Increase in supply में आप कैसे बनाएंगे ग्राफ, वही बनेगा, प्राइस, आउटपुट और हमारी जो प्राइस है जैसा कि मैंने आपको बोला इस, इस केस में कांस्टेंट रहेगी, तो वो ऐसे कांस्टेंट बन के आ गई एट टेन पे, जो कि मैंने आपको आपको दिखा दिया कि प्राइस टेन टेन है और क्वांटिटी हमारी बढ़ रही है, supply जो है वो हमारी ट्वेंटी से थर्टी हो रही है। तो सपोज यहाँ पे समथिंग वो ट्वेंटी थी, तो हमने ये पहले ओरिजिनल supply बना दी और वो बढ़ के हमारी वो ट्वेंटी से थर्टी आ गई, तो ये हमने डैश में बना दी, तो एस और एस वन आ जाएगा। तो ये हो जाएगा increase in supply. अब increase in supply क्यों हो रहा है कि प्राइस तो बढ़ रहा घट रहा है नहीं कुछ भी, तो क्यों हो रहा है ये increase? तो increase ये हो सकता है मे बी आपने जो सपोज uh, जैसे गवर्नमेंट पॉलिसी थी तो उसमें हो सकता है गवर्नमेंट ने जो टैक्सेशन है वो कम कर दिया हो और सब्सिडी बढ़ा दी हो, तो वो हमारे लिए अच्छा है, तो हमने अपना जो हमारा रेवेन्यू increase होने का चांस हो गया, तो हमने ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट्स हमने बनाने शुरू कर दिए और सेल आउट करने शुरू कर दिए। या फिर हम ये मान सकते हैं कि जो factors, cost of factors of production है वो घट गई थी, तो इसलिए हमने ज़्यादा से ज़्यादा supply करना शुरू कर दिया। तो वो कोई भी हमारा जो फैक्टर है वो supply में एज अ फेवर में काम कर गया होगा, तो इस वजह से हमारी प्राइस बढ़ी हो या नहीं बढ़ी हो, लेकिन हमने अपनी क्वांटिटी जो है वो क्वांटिटी सप्लाइड वो हमने बढ़ा दी है। तो ये हो गया हमारा increase in supply. अब डिक्रीज इन supply क्या हो जाएगा, सेम ग्राफ बन के आ जाएगा और इस तरीके से ऐसा आ जाएगा। पहले तो हम दिखा देंगे प्राइस हमारा कांस्टेंट है टेन और क्वांटिटी सप्लाइड हमारी पहले थर्टी थी और अब ट्वेंटी हो गई, तो यहाँ पर थर्टी थी, ये आ गया इस तरीके से एस, और फिर यहाँ पर डैश से हमने दिखा दी ट्वेंटी क्यू वन, तो वो इस तरीके से हमारा घट रहा है तो वो इस तरफ जाएगा और बढ़ रहा है तो वो इस तरफ जाएगा। तो ये आप कंफ्यूज ना हो जाएं एग्जाम में, अगर घट रहा है तो वो ऊपर की तरफ जाएगा और अगर बढ़ रहा है तो वो नीचे की तरफ हम दिखाएंगे increase होना। तो ये इस तरीके से हमारा ग्राफ बन के आ जाएगा। अब डिक्रीज क्यों हो रहा है, जस्ट उसका ऑपोजिट हो जाएगा। मे बी गवर्नमेंट ने जो पॉलिसी है वो टैक्सेशन ज़्यादा बढ़ा दिया होगा, इसलिए हमारा खर्चा ज़्यादा हो गया तो हमने supply कम कर दी अपनी, या फिर cost of factors of production हमारे बढ़ गए होंगे इसलिए हमने supply हमारी कम कर दी है। तो आप किस तरीके से movements में लिखेंगे, expansion और कॉन्ट्रैक्शन में तो आपका आ ही जाएगा कि प्राइस बढ़ रही है तो उसके संग हमारी demand जो क्वांटिटी सप्लाइड है वो बढ़ रही है। और अगर इसमें आप बताएंगे increase और डिक्रीज में तो उसके उसके लिए आप रीजंस बता देंगे, जो भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन हैं वो लिख देंगे लाइन से, और उसके आगे जो भी उसका पॉजिटिव पॉइंट्स होंगे वो आप लिख दोगे, और इसमें नेगेटिव पॉइंट्स जो भी होंगे फैक्टर्स अफेक्टिंग के वो आप लिख दोगे। तो आपका इजीली ये जो आंसर है वो आप लिख सकते हो आराम से। ग्राफ बना दिया, टेबल बना दिया और इसके causes आपने बता दिए कि increase क्यों हो रही है supply और डिक्रीज क्यों हो रही है supply. ओके स्टूडेंट्स, आज की वीडियो हम यही ख़त्म करते हैं। अब फटाफट से हम देख लेते हैं आज का क्विक हमने समरी क्या हमने पढ़ा था। हमने पढ़ा है आज की वीडियो में law of supply क्या होता है, फिर उसके assumptions हमने पढ़े, फिर हमने जाना कि जो movements होती है supply में, जो कि एक तरी एक हमने expansion और कॉन्ट्रैक्शन पढ़ा, उसके रीज़न समझे, और increase and decrease in supply curve पढ़ा और उसके रीज़न समझे। तो I hope आपको आज का वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। स्टिल अगर आपकी कोई क्वेरी है इस चैप्टर से रिलेटेड या किसी भी चैप्टर से रिलेटेड, तो आप कमेंट सेक्शन में उसको ज़रूर मेंशन करिए। और राइट स्टूडेंट्स, आज की वीडियो को हम यहीं रैप अप करेंगे। I hope आपको आज की वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी, और अगर आपको लगता है कि मेरा चैनल आपको थोड़ी भी हेल्प कर पा रहा है microeconomics को समझने में, तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।
और कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें और अपना सपोर्ट इसी तरीके से मेरे चैनल के संग बनाए रखें। Thank you.